नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। 500 साल बाद बन रहा है दुर्लभ महासंयोग, 23 दिसंबर पौष अमावस्या। गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, जन्मों जन्मों के पितृदोष होंगे खत्म, पूरे साल भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार, रोडपति भी हो जाएंगे करोड़पति। दोस्तों 2022 की अंतिम अमावस्या इस बार 23 दिसंबर दिन शुक्रवार को है। यह पौष अमावस्या है। पौष अमावस्या का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। पौष अमावस्या के दिन स्नान, पूजा, जप और तप करने का विधान है। मान्यता है कि इस दिन गंगा स्नान कर पूजा आदि करने से व्यक्ति को अमोघ फल की प्राप्ति होती है। पितरों के लिए पिंडदान करने और यानी कि उन्हें खुश करने के लिए, उन्हें संतुष्टि देने के लिए इस दिन पिंडदान आदि किए जाते हैं। और अमावस्या तिथि भगवान लक्ष्मी नारायण और पितरों को समा समर्पित होती है। और पौष मास की जो अमावस्या है ये पितरों को समर्पित होती है। इस माह में पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध तर्पण करने का विधान है। इसी दिन इस माह में इसे छोट इसीलिए इसे छोटी पितृ भी कहा जाता है। पौष अमावस्या के दिन पितरों की कृपा प्राप्त करने के साथ ही भगवान सूर्य की भी कृपा प्राप्त करने के लिए सूर्यदेव को भी एक लोटा जल जरूर दें। दोस्तों, यह इस बार यानी कि जो अमावस्या है बहुत ही खास शुभ संयोग में पड़ रही है। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि पौष अमावस्या के दिन आप यानी कि स्नान दान जरूर करें और तीर्थ स्थल में स्नान करें तो बहुत ही शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और साथ ही अमृत सिद्ध योग और त्रिग्रही राजयोग का निर्माण हो रहा है। कई दुर्लभ शुभ संयोग और धनयोग का निर्माण होने से इस योग में आई यह पौष अमावस्या बहुत ही शुभ हो गई है। कोई भी कार्य अगर पूरी तरह से यानी करते हैं तो सफल हो जाता है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस पौष अमावस्या पर गौ माता को खिला देते हैं तो इससे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होगी। मृत्यु दंड पितृदोष भी दूर हो जाएगा, शनि दोषों से राहत मिलेगी, कार्यों में आ रही रुकावट दूर होगी और बिगड़े कार्य भी बनने लगेंगे, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से धन की हानि होने बंद हो जाएगी, धन का लाभ होगा। इस उपाय को अगर आप यानी कि कर लेते हैं तो बहुत ही असरकारक देखने को मिलेगा। ये बहुत ही असरकारक उपाय है। दोस्तों, पितृदोष और शनि दोष दोनों ही बहुत पीड़ादायक दोष होते हैं। जिन पर पितृदोष और शनि दोष होते हैं उन्हें गंभीर लोग रोग लग जाता है। नौकरी में उन्नत नहीं होती, व्यापार में वृद्धि नहीं होती, घर में अशांति का माहौल बना रहता है, कार्य में रुकावटें, व्यक्ति कर्ज में डूब जाता है और घर में कोई ना कोई बीमार पड़ा रहता है या फिर संतान संबंधी कोई ना कोई समस्याएँ चली रहती है, बनते हुए कार्य भी बिगड़ जाते हैं। इसलिए शास्त्रों में पितृदोष और शनि दोष को सबसे गंभीर दोष बताया गया है। दोस्तों, उपाय करने के लिए स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब आप बिना यानी कि छाना हुआ आटा ले लें। आपको चोकर सहित यानी कि आटा लेना है। फिर इस आटे से आप एक रोटी तैयार कर लें। रोटी तैयार करने के बाद इसे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के सामने किसी पात्र में रख दें और दूसरे पात्र में आप घी, गुड़ आप और थोड़े से काले तिल रख लीजिए और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को भोग लगाएँ और इसके बाद फिर आप इस रोटी में थोड़े से गुड़, थोड़े से घी जो भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को आपने भोग लगाया है, वही गुड़ घी रख लें और थोड़े से काले तिल भी इस रोटी में रख लें और ले जाकर गौ माता को अपनी मनोकामना बोलते हुए ज़रूर खिला दें। ऐसा करने से आपके बड़ी से बड़ी परेशानी भी दूर हो जाएगी। माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, कोई भी कार्य अधूरा नहीं रहेगा। मुँह मांगी मुरादें पूरी हो जाएँगी। कार्य में आपको लाभ मिलने शुरू हो जाएँगे, धन में बरकत होगी, पूरे साल अन्न धन के भंडार भरे रहेंगे। पितरों की भी कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, जो हमारे पितर होते हैं वो तीन ही रूप, तीन रूप में सबसे ज़्यादा आते हैं। एक गौ माता के रूप में, गौ माता के रूप में आते हैं और दूसरे कुत्ते के और तीसरे कौवे के रूप में। इसलिए इस दिन यानी कि आपको गौ माता को ज़रूर एक रोटी खिला देनी चाहिए। जो घर की सबसे पहली रोटी बने वो गौ माता को ज़रूर खिला देनी चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। कई जन्मों के पितृदोष भी दूर हो जाते हैं। यहाँ तक कि मृत्यु दंड पितृदोष भी खत्म हो जाता है और पूरे साल अन्न धन के भंडार भरे रहते हैं। दोस्तों, इस दिन आप थोड़े से यानी घास ले लें, एक मुट्ठी घास ले लें और आप एक रोटी इसमें रख लें। इसमें थोड़े से काले तिल रख लें और थोड़े से इसमें गुड़ रख लें और थोड़े से इसमें चाहें तो घी भी रख लें या फिर घी नहीं है तो सरसों का तेल भी लगा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें घी लगा लें। फिर आप इसे मोड़कर गौ माता को अपनी मनोकामना बोलते हुए खिला दें और गौ माता की तीन बार परिक्रमा करें। ऐसा करने से भी घर में सुख समृद्धि छाई रहती है। कभी भी धन की कमी नहीं होती। आपको अनेक जन्मों के लाभ मिलते हैं, कोई भी कार्य अधूरा नहीं रहता। व्यापार में आपको उपलब्धि प्राप्त होती है। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होता है। व्यापार में चली आ रही परेशानियाँ दूर हो जाती है। धन की स्थिति मज़बूत रहती है। कारोबार में विशेष लाभ होता हुआ नज़र आता है। यानी कि आप दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की करते हैं। धन की स्थिति काफ़ी मज़बूत रहती है। इस दिन आप पौष अमावस्या के दिन गौ माता को कुछ खिलाएँ या न खिलाएँ, गुड़, घी और काले तिल से बने लड्डू को रोटी में रखकर ज़रूर खिला दें। और अगर आप चाहें तो ऐसे ही गुड़, घी और लड्डू आप काले तिल का बना के खिला सकते हैं तो विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। कई जन्मों के पितृदोष दूर हो जाते हैं और आपके घर में जो भी समस्याएँ हैं, लड़ाई झगड़े या फिर बीमारियाँ या फिर किसी की नौकरी नहीं लग रही, नौकरी लगी है तो प्रमोशन नहीं हो रहा, वो सारी समस्याएँ खत्म हो जाएगी और अनेक जन्मों की जो चली आ रही परेशानियाँ और थकावट भी दूर हो जाएगी, धन लाभ होने शुरू हो जाएँगे, माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, भगवान विष्णु जी की कृपा बरसेगी। दोस्तों, इस दिन आप गौ माता की पूजा ज़रूर करें, उन्हें अपने घर की सबसे पहली रोटी खिलाएँ, कुछ ना कुछ ज़रूर खिलाएँ। खासकर जैसे कि अग्रासन निकालते हैं, एक खुराक वैसे ही गौ माता को निकाल कर खिलाएँ, इससे विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। गौ माता का आशीर्वाद इस दिन प्राप्त करने से समस्त कष्ट और विपदाएँ और यानी कि जो भी विपत्तियाँ हैं दूर हो जाती है। तो इस प्रकार से ये उपाय ज़रूर करें, लाभ होगा। दोस्तों, आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो इसे लाइक करिए, दोस्तों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।